अस्सलामुअलैकुम listeners, welcome back to my channel. आज आप सुनेंगे novel Bin Roye Ansoo episode number four. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का नॉवल। इर्तिज़ा की सालगिरह का दिन था। समन ने सुबह उठने के साथ ही उससे पूछा था, तुम्हारे जहन में कोई गिफ्ट आया? मैं तो कल सारा दिन सोचती रही, लेकिन कोई चीज़ मेरी समझ में ही नहीं आई। वो इर्तिज़ा को तोहफ़ा देने के लिए बहुत ज़्यादा बेचैन नज़र आ रही थी। मैं तो गिफ्ट बहुत दिन हुए ख़रीद चुकी हूँ। अब की दफ़ा उसका इर्तिज़ा को तोहफ़ा देने का बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था, लेकिन उसके तोहफ़ा ना देने पर कोई और चौंकता या नहीं, कम अज़ कम इर्तिज़ा तो इस बात पर न सिर्फ चौंकता बल्कि बाकायदा उसके पास आकर तोहफ़ा ना देने की वजह भी दरियाफ़्त करता। काफ़ी दिन पहले जब वो एक रोज़ मामा के साथ शॉपिंग करने गई थी तो इर्तिज़ा को तोहफ़े में देने के लिए एक खूबसूरत सी टाई और वॉलेट ख़रीद कर ले आई थी। तुमने तो मुझे बताया भी नहीं। परसों रात भी जब मैं इस बारे में बात कर रही थी तो घुन्नी बनी हुई लेटी रही। समन ने मसनूई खुफगी से घूरा। मुझे क्या पता था कि तुम भी उन्हें गिफ्ट देने के लिए इतनी बेताब हो। मैं तो शुरू ही से इर्तिज़ा भाई की बर्थडे पर उन्हें गिफ्ट दिया करती हूँ। इसमें कौन सी ख़ास बात थी जो मैं तुमसे ज़िक्र करती? उसने अच्छे खासे बेमुरव्वत अंदाज में समन से कहा। लेकिन समन पता नहीं किस मिट्टी की बनी थी जो उसे सबा की कोई बात बुरी ही नहीं लगती थी। उसे न सबा का लहजा बुरा लगा और न ये बात कि समन ने उसे बताए बगैर जाकर तोहफ़ा ख़रीद लिया। मैं फिर ऐसा करूँगी कि जाकर उनसे पूछ लूँगी कि वो गिफ्ट में क्या लेंगे। अब इतने मुश्किल बंदे को मैं ख़ुद से क्या दूँ? कम अज़ कम मेरी समझ में तो बिल्कुल नहीं आ रहा। उसने ना समन की बात का कोई जवाब दिया था, ना इस बारे में कोई मशवरा कि वो इर्तिज़ा को तोहफ़े में क्या दे। समन कमरे से चली गई। वो ख़ुद भी कॉलेज के लिए तैयार हो चुकी थी। अपनी अलमारी में रखा हुआ गिफ्ट उसने निकाला और इर्तिज़ा के कमरे की तरफ आ गई। कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। वो दरवाज़ा खुला देखकर हल्के से दस्तक देकर यूं ही अंदर जाने का इरादा रखती थी, लेकिन अंदर कमरे में इर्तिज़ा के सामने खड़ी समन को देखकर उसका दस्तक देने के लिए उठा हुआ हाथ बेसाख्तगी में गिर गया था। उन दोनों में से किसी की भी उस पर नज़र नहीं पड़ी थी। एक दूसरे के आमने सामने खड़े होकर उन्हें सबा शफीक नज़र आ भी कैसे सकती थी। मैं आपको सालगिरह की मुबारकबाद देने और ये पूछने आई हूँ कि आप मुझसे गिफ्ट में क्या लेंगे।
बहुत गौर फ़िक्र किया मैंने, लेकिन आपको देने के लिए कोई चीज़ मेरी समझ में नहीं आई। दोस्ताना से अंदाज में उसने मुस्कुराते हुए पूछा। वो वहाँ से फ़ौरन पलट जाना चाहती थी। वो ऐसा नहीं कर सकी। इर्तिज़ा ने समन की बात बड़े गौर से सुनी। कुछ देर वो यूँ खामोश रहा जैसे इस बारे में सोच रहा हो। फिर उसने उसकी आँखों में झांकते हुए बहुत गहरे और गंभीर लहजे में पूछा, जो मैं तुमसे मांगूँगा वो तुम मुझे दोगी समन? समन का इस बात पर क्या रद्द अमल था वो देख नहीं पाई, क्योंकि वो वहाँ रुकी नहीं थी। तेज़ी से चलते हुए वो वापस अपने कमरे में आ गई और गिरने वाले अंदाज में वो सोफे पर बैठ गई। गिफ्ट उसके हाथों से फिसलकर कारपेट पर गिर गया था। वो वहाँ रुककर क्या करती? इकरार का वो लम्हा उसके लिए नहीं, समन के लिए था। वो लम्हा, वो इकरार और वो शख्स समन के लिए था। उसे रोना नहीं आ रहा था। वो साकित बैठी अपने दिल के किरची किरची होकर टूटने और बिखरने की आवाज़ें सुन रही थी। अजब है दर मोहब्बत का, जो मर्ज़ी पर नहीं खुलता, नहीं चलता यहाँ सिमसिम, किसी को दोष क्या दें हम। कहाँ गायब हो बेमुरव्वत लड़की, और कहाँ छुपा कर रखा हुआ है तुमने मेरा गिफ्ट? शाम को इर्तिज़ा ने उसकी शक्ल देखते ही शिकवा किया। वो उसकी तरफ़ देखकर बड़ी बहादुरी से मुस्कुराई और फिर मैं अभी आई कहकर वहाँ से भागती हुई अपने कमरे में गई और जल्दी से तोहफ़ा उठाकर ले आई। इर्तिज़ा के हाथ में उसने तोहफ़ा पकड़ाया, जिसे उसने बखुशी शुक्रिया कहते हुए कबूल कर लिया। लाउंज में इस वक्त घर के सब अफराद बैठे हुए थे। इर्तिज़ा ने फ़ौरन ही तोहफ़ा खोल लिया था। खुद टाई और वॉलेट का खूब अच्छी तरह मुआयना करने और बहुत सारी तारीफ़ें करने के बाद अब वो बाकी सब लोगों को भी सबा का दिया हुआ तोहफ़ा दिखाने लगा। इसे कहते हैं सच्ची मोहब्बत। कितने प्यार से सबा ने सालगिरह के दिन से कितने पहले ही से ही तोहफ़ा ख़रीद कर रखा हुआ था। ये नहीं कि वक्त के वक्त ऊपरी दिल से रस्म निभाने को पूछने खड़ी हो जाती कि इर्तिज़ा भाई, आप तोहफ़े में क्या लेंगे? इर्तिज़ा की बात सबसे ज़्यादा अच्छी तरह यहाँ समन और सबा ही समझ सकती थी। समन ने इर्तिज़ा की नज़रें और जुमले की मानी खेज़ी महसूस करते हुए बेसाख्ता उससे नज़रें चुराई थी। वो उसके इस अंदाज़ पर ज़ेर लब मुस्कुराया था। ज़फ़र इर्तिज़ा के ताना देने पर यह समझा कि वो शायद उसे और समन को मुश्तरका तौर पर शर्मिंदा करना चाह रहा है, इसीलिए फ़ौरन लड़ने वाले अंदाज में बोला, भाई साहब, वो दिन गुजर गए जब हम इतने बेवकूफ़ हुआ करते थे। अब एक हाथ दो और एक हाथ लो का ज़माना है। अगर गिफ्ट वसूल करने का इतना ही शौक़ है तो फिर पहले हमें शानदार सा डिनर कराइए, वो भी हम लोगों की पसंद की जगह। फिर गिफ्ट वगैरह की कोई उम्मीद रखिएगा। ये बग़ैर ट्रीट के गिफ्ट तो आपको सिर्फ आपका चमचा ग्रुप ही दे सकता है। जुमले के इख्तिताम पर ज़फ़र ने एक शोख सी नज़र सबा पर डाली थी। उसे पता था चमचा ग्रुप कहलाए जाने पर वो लड़ने मरने पर आमादा हो जाएगी। बाबा ने इस मौके पर उसकी मुश्किल आसान कर दी थी और झट उसकी हिमायत में बोलना शुरू हो गए थे। उसने तशक्कुर आमेज़ नज़रों से बाबा की तरफ देखा। इर्तिज़ा उन लोगों को रात का खाना बाहर खिलाने के लिए ले जा रहा था। समन और ज़फ़र साथ जाकर इर्तिज़ा के लिए उन दोनों की तरफ से एक मुश्तरका तोहफ़ा ले आए थे। सबा, मैं कौन से कपड़े पहनूं? वो बेदिली से एक सादा सा सूट इस्त्री कर रही थी जब समन ने उससे पूछा। ये रेड वाला या ये सी ग्रीन या फिर ये ब्लैक वाला? वो तीन चार हैंगर्स अपने साथ लगाए खड़ी थी। तुम कुछ भी पहन लो, अच्छा लगेगा। उसने उन तमाम ड्रेसेस पर एक निगाह डालकर संजीदगी से कहा, लेकिन वो इस जवाब से मुतमईन नहीं हुई थी। बताओ ना कौन सा पहनूं? उसने दोबारा इसरार किया। उसके इसरार पर आखिरकार उसे अपनी राय देनी पड़ी। वो आज बहुत एहतमाम से तैयार हो रही थी। सबा उसकी तैयारियों को खामोशी से देख रही थी। तैयारी के मामले में उसने समन को इतना हसास इससे पहले कभी नहीं देखा था। आज कुछ ख़ास दिन है समन। मैं तो तुम्हें बहन की नज़रों से देख रही हूँ और ज़ाहिरी बात है मुझे तो तुम हर तरह प्यारी लगती हो। चाहे तुम लॉन का पुराना सा सूट पहनकर और बालों में तेल चपड़कर मासियों वाला होलिया बनाकर भी मेरे साथ आओ तो भी मुझे तुम तब भी अच्छी ही लगोगी। और जिन नज़रों से आज तुम खुद को जांच रही हो तो बेफिक्र रहो, वहाँ तुम्हारे लिए सताइश ही सताइश होगी। वो नज़रें तुम्हारे चेहरे के अलावा किसी और को देखेंगी ही नहीं। फिर जब वो चारों होटल में बैठकर बातें करते हुए अपनी अपनी पसंदीदा डिशेस से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे तो समन की तरफ देखते हुए उसे पता चला कि जब किसी लड़की को चाहा जाता है तो चाहे जाने का अनोखा सा एहसास उसे मज़ीद खूबसूरत बना देता है। समन तकरीबन सारा वक्त ज़्यादातर खामोश रही थी। सर झुकाए खाना खाती, इर्तिज़ा से नज़रें चुराती और उसके गालों पर बिखरा वो गुलाल सबा उसे देखकर बस हैरान हो रही थी। उसका चेहरा कितना दिलकश था, कितना मनमोहना सा लग रहा था। उस पर से नज़रें हटाने को सबा का जी नहीं चाह रहा था। इर्तिज़ा बहाने बहाने से उसे मुखातिब कर रहा था और वो उसकी आम सी बातों पर भी बुरी तरह कंफ्यूज हो रही थी।
इर्तिज़ा बड़ी मसरूफ़ ज़िंदगी गुजार रहा था। उसे कभी तफरीहन लड़कियों के साथ वक्त वक्त गुजारने का शौक़ नहीं रहा था। उसके लंदन से वापस आने के बाद से अम्मा मुसलसल उसके पीछे लगी हुई थी कि वो शादी के लिए किसी लड़की का इंतखाब कर ले। उनकी ख्वाहिशात और ख़ुशियों का एहतराम अपनी जगह, लेकिन वो इतनी जल्दी शादी करने के मूड में नहीं था। वो बाबा और डैडी के साथ मिलकर अपने बिज़नेस को मज़ीद फैलाना और आगे बढ़ाना चाहता था। ऐसा भी नहीं था कि उसने कभी लड़की के बारे में सोचा ही नहीं था, जिसे वो अपनी शरीक सफ़र बनाने का फ़ैसला करता। वो खूबसूरती से मुतासर होता था, मगर सिर्फ़ उससे मुतासर होकर वो किसी लड़की को अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं कर सकता था। उसकी ज़िंदगी में आने वाली उस लड़की के पास खूबसूरत सोच, खूबसूरत ज़हन और ख़ूबसूरत दिल होना चाहिए था। खूबसूरत चेहरा चाहे हो या ना हो, लेकिन शादी से उसका ये इनकार उस रोज़ धरा का धरा रह गया, जब उसे इस बात का एहसास हुआ कि वो समन से मोहब्बत करने लगा है। वो लड़की अचानक उसकी ज़िंदगी में आई और बस हर जगह छा गई। वो जो हर काम बहुत सोच समझ कर और जज्बात को आसाब पर सवार किए बग़ैर करने का आदी था, उसे समन से बस एकदम ही मोहब्बत हो गई। वो अचानक ही उन सब की ज़िंदगी में चली आई थी। मेहमान की हैसियत से आने वाली अजनबी सी समन और उस लड़की में ज़मीन व आसमान का फ़र्क था। तब वो उन लोगों को पराया समझकर दूर दूर रहती थी। अब जब वो उस घर को अपना मानकर यहाँ रहने लगी तो इर्तज़ा को पता चला कि समन का दूसरा नाम मोहब्बत है। उसे खालिक ने मोहब्बत की मिट्टी से तख्लीक किया है। वो मोहब्बत करने और मोहब्बत बांटने के लिए बनी है। घर वालों की तो बात ही क्या थी, उनसे तो उसका खूनी रिश्ता था। उसे तो रास्ते में कचरा चुनने और भीख मांगने वाले बच्चों तक से मोहब्बत हो जाया करती थी। वो ज़हीन थी, समझदार थी, मेच्योर थी। वो अपनी उम्र से ज़्यादा ज़िम्मेदार थी। उसकी बहुत सी बातें इर्तिज़ा जैसी थीं। इर्तिज़ा उससे बेहद मुतासर था। ख़ुद में मौजूद इतनी सारी खूबियों के बावजूद उसमें एक बेनियाजी थी, अपनी खूबियों से बेनियाजी। उसे जैसे इस बात का एहसास ही नहीं था कि वो बहुत खूबसूरत है, ज़हीन है, दूसरे लोगों से बहुत मुख्तलिफ़ है। उसकी ख़ुद अपने आप से ये बेनियाजी और लापरवाही इर्तिज़ा की नज़रों में उसकी खूबियों को कई गुना बढ़ा गई थी। फिर कुछ और वक्त गुज़रा तो उसे एहसास हुआ कि वो सिर्फ़ समन की खूबियों से मुतासर नहीं हुआ है, बल्कि वो उससे मोहब्बत करने लगा है। मोहब्बत का ये इंकशाफ कितना अचानक हुआ था उस पर, और जब उस पर उस मोहब्बत का इंकशाफ हुआ तो उसे इस मोहब्बत पर बहुत फ़ख्र महसूस हुआ, इसलिए कि उसने जिस लड़की से मोहब्बत की थी वो वाकई इस काबिल थी कि उससे मोहब्बत की जाए। समन के लिए अपनी दीवानगी ख़ुद उसके अपने लिए बहुत हैरत अंगेज़ थी।
उसे यूनिवर्सिटी से लाने की खातिर वो अपनी ज़रूरी से ज़रूरी अपॉइंटमेंट तक कैंसिल कर दिया करता था। मगर वो लड़की उसकी दीवानगी से अनजान हनूज़ वैसी ही बेनियाज थी। वो उसके साथ बड़ी अच्छी तरह बात करती थी, लेकिन उसमें अभी तक वही पहले वाला तकल्लुफ़ और दूरी हायल थी। कभी उसका दिल चाहता वो समन से पूछे, समन, क्या तुम्हें मेरी मोहब्बत का एहसास ही नहीं, या फिर तुम जानबूझकर बेनियाजी ज़ाहिर करती हो? मेरी आंखों में लिखा पैगाम तुम क्यों नहीं पढ़ पाती? उसकी बेकरारी हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही थी। फिर यूं हुआ कि उसने इर्तिज़ा की आंखों में मौजूद पैगाम पढ़ना शुरू कर दिया। वो बराह रास्त उसकी निगाहों में देखने से कतराने लगी। उससे बात करते करते वो उसकी निगाहों की वारफ्तगी देखकर यकलख्त चुप हो जाया करती, लेकिन इस गुरेज़ और इस खामोशी से उसके लिए एक बहुत खूबसूरत सा इकरार छुपा होता। वो उस रात सोने से पहले अम्मा के कमरे में आ गया। अम्मा उसके लिए बिल्कुल माँ की तरह थी। उसे उनसे बात करते हुए कभी लफ्ज़ इकट्ठे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। बग़ैर किसी हिचकिचाहट के उनसे अपने दिल की बातें कर लिया करता था। अम्मा, आप चाहती हैं ना कि मैं शादी के लिए हाँ कह दूँ? ये भी कोई पूछने की बात है बेटा? तुम्हारी शादी तो मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा अरमान है। जिस लड़की को तुम पसंद करोगे हम सब उसे दिलो जान से कबूल कर लेंगे। उन्होंने उसके सर पर हाथ फेरते हुए बड़े प्यार से जवाब दिया। मेरी पसंदीदा लड़की वो है जो आप सबको भी पसंद है। मैं समन की बात कर रहा हूँ अम्मा, मैं समन से शादी करना चाहता हूँ। उसके मुंह से समन का नाम सुनकर अम्मा तो बेतहाशा खुश हुई। उसने उस लड़की को पसंद किया था जिससे उसकी शादी उस घर के हर फ़र्द का अरमान थी। अम्मा, बाबा, डैडी और मम्मा सब के सब इर्तिज़ा की समन के साथ शादी के ख्वाहिशमंद थे। दिल की ये ख्वाहिश उन्होंने आपस में एक दूसरे के सामने ज़ाहिर कर दी थी, लेकिन इर्तिज़ा समेत बच्चों में से किसी के सामने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार नहीं किया था कि अगर इर्तिज़ा ने इस रिश्ते से इनकार कर दिया तो ख्वामख़्वाह आपस में दिल बुरे होंगे। लेकिन उसने तो वही बात कह दी थी जो सबकी दिली तमन्ना थी। अम्मा ने सुबह का इंतज़ार भी बड़ी मुश्किलों से किया था। सुबह होते ही उन्होंने बाबा, डैडी और मम्मा को इस बात से आगाह किया था। थोड़ी ही देर में घर के तमाम अफराद को इस बात का पता चल गया। मामा ने समन की रजामंदी लेने के बाद अम्मा को बाकायदा इस रिश्ते के लिए हाँ कह दी थी। उसी दिन रिश्ता दिया गया, उसी दिन रिश्ता तय हुआ और उसी दिन मंगनी की तारीख भी तय कर ली गई। ज़फ़र के अमेरिका जाने में सिर्फ चार दिन रह गए थे। उसके जाने से एक दिन पहले मंगनी की तकरीब होनी थी। वक्त बहुत कम था और अम्मा निहायत ही धूमधाम से तकरीब करना चाहती थी, इसीलिए घर में खूब भागम दौड़ी मची हुई थी। इर्तिज़ा के लिए ये सब एक हसीन ख्वाब की तरह था।
कौन कहता है मोहब्बत हिजर है, नारसाई है, दुख है, आँसू है। गलत, बिल्कुल गलत, उसने खुद से कहा था। मोहब्बत करने वालों को हमेशा ही तो पुलसरात का सफ़र तय नहीं करना पड़ता। कभी कभी सब कुछ मन चाहा भी तो हो जाया करता है। बिल्कुल इस तरह जैसे मेरे साथ हुआ है। वो हासिद नहीं थी, कमज़र्फ नहीं थी जो अपनी बहन की खुशियों से जलती। वो उसकी खुशी में खुश होने की कोशिश कर रही थी। उसने खुद को इर्तज़ा की बरसों पहले की एक बात याद दिलानी चाहिए। ज़रूरी नहीं, जब जो मैं चाहूँ वो मुझे मिल भी जाए। कभी कभी मेरे बहुत चाहने पर भी मुझे मेरी पसंदीदा चीज़ नहीं मिल सकती और मुझे इसे नॉर्मल तरीके से लेना चाहिए। मैं आप जैसी हकीकत पसंद और मैच्योर नहीं। कैसे मान लूँ कि जो मैंने चाहा वो मेरे बजाय किसी और को मिल रहा है? उसने स्टेज पर बैठे इर्तज़ा की तरफ़ देखा, जो मुस्कुराते हुए समन से कुछ कह रहा था। मुझे यकीन नहीं आ रहा सबा, क्या मोहब्बत करना और उसे पा लेना इतना ही आसान होता है? समन खुशी की इंतहा पर पहुंचकर बेयकीनी से पूछ रही थी। नहीं, ये सब इतना आसान नहीं होता। सिर्फ़ चंद खुशकिस्मत ही होते हैं जिन्हें मोहब्बत हासिल हो जाती है, और तुम इन चंद खुशकिस्मत लोगों में से एक हो। वो बस सोच कर रह गई थी। समन के पास आज बोलने के लिए बहुत कुछ था। वो बेतहाशा खुश थी। कितनी देर तक वो उसके साथ आज की उसकी खुशियों भरे यादगार दिन के हवाले से बातें करती रही। बातें करते करते समन सो चुकी थी, लेकिन उसे नींद नहीं आ रही थी। वो खिड़की के पास आकर खड़ी हो गई। आसमान पर जगमगाता चाँद उसे उससे पहले इतना तन्हा कभी नहीं लगा था। तुम तन्हा हो, इसीलिए इतने उदास हो। उदास मत हो, देखो मैं भी तुम्हारी तरह आज बिल्कुल तन्हा हूँ। वो खामोश खड़ी चाँद से बातें कर रही थी। वो सब लोग एयरपोर्ट पर ज़फ़र को सी ऑफ़ करने आए थे। जैसे ही तस्वीरें आएँ फ़ौरन मुझे भेजना, ज़फ़र ने समन के आँसू साफ करते हुए कहा। अम्मा, आपने देखा सबा को? उसने इस मामले में भी मेरे साथ नाइंसाफ़ी की है। इर्तज़ा के लंदन जाने पर ये कैसे फूट फूट कर रोई थी, और आज देखें कितने मज़े से खड़ी है। वो जाते जाते भी उसे छेड़ रहा था। उसके ताना देने पर सब हंस पड़े थे। यहाँ तक कि समन भी रोते रोते हंस पड़ी थी। सबको खुदा हाफिज़ कहकर वो आगे बढ़ा। दो कदम आगे बढ़कर उसने गर्दन मोड़कर सबकी तरफ देखा तो नज़रें सब पर से होती हुई सबा पर जाकर ठहर गईं। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। वो बिल्कुल खामोशी से उसी को देख रही थी। वो एकदम पलटकर वापस आया।
अरे सबा, मैं मजाक कर रहा था, वो उसके पास आकर बोला। ज़फ़र भाई, आप जल्दी वापस आइएगा। अब आप इर्तिज़ा भाई के साथ कोई गेम खेलेंगे तो मैं आपको सपोर्ट करूँगी। वो रोते हुए उसे यकीन दिला रही थी। ज़फ़र अपने हाथों से उसके आंसू साफ करने लगा। ज़फ़र के जाने पर उदासी और ख़ामोशी के मिले जुले जज्बात लिए वो लोग घर वापस आ गए थे। शाम तक सब यूं ही कुछ खामोश खामोश से रहे। इर्तिज़ा समन को डिनर कराने के लिए बाहर ले जा रहा था। सबा तुम भी चलो, इर्तिज़ा ने ऑफ़र की। मुझे कबाब में हड्डी बनने का कोई शौक़ नहीं है। अखलाकन मुझे साथ चलने को कह रहे हैं। अगर मैं वाकई चलने के लिए तैयार हो गई तो दिल ही दिल में मुझे गालियाँ देंगे, फिर मुरव्वतन आप दोनों मुझे बर्दाश्त करेंगे और मेरी वजह से आप लोगों को आपस में इंतहाई अहमकाना गुफ्तगू करनी पड़ेगी। हो सकता है फिर आप इससे पाकिस्तान की फ़ॉरेन और इकोनॉमिक पॉलिसीज़ डिस्कस करें और ये आपको गोभी के फूल और गेंदे के फूल के दरमियान मौजूद बुनियादी फ़र्क समझाने लगे। उसके मुँहफट से अंदाज़ पर इर्तिज़ा कहकहा लगाकर हंस पड़ा था, जबकि समन अम्मा की मौजूदगी की वजह से बुरी तरह झीप गई थी। खुद अम्मा के लबों पर भी उसकी बात सुनकर मुस्कुराहट दौड़ गई थी।
उसने यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया था। वो केमिस्ट्री में ऑनर्स कर रही थी। वो और समन यूनिवर्सिटी एक साथ जाया करती थीं। उसने अपने ज़हन से सब सोचों को झटक कर ख़ुद को पढ़ाई में मसरूफ़ कर लिया था। वो अब अकेले में भी नहीं रोती थी। उसने जैसे इस रिश्ते को कबूल कर लिया था। दुनिया में इर्तिज़ा ग़ज़नफ़र ही तो एक अकेला अच्छा शख्स नहीं, उस जैसे बल्कि उससे भी ज़्यादा अच्छे मर्द इस दुनिया में मौजूद हैं। उसे समन पसंद है तो ठीक है, वो क्यों बेकार में ख़ुद को हलकान करे। ऐसे शख्स के बारे में सोच सोच कर वो क्यों उदास होती रहती है जिसे उससे कभी मोहब्बत थी ही नहीं। उसने इर्तिज़ा ग़ज़नफ़र के साथ अपनी यक तरफ़ा मोहब्बत को हमाक़त करार देकर ख़ुद को मज़ीद इस हमाक़त में मुब्तला रहने से रोक लिया था। रात के खाने के बाद वो सब लोग लाउंज में बैठे हुए थे। सबा सब के लिए कॉफ़ी बना कर लाई थी। इर्तिज़ा का अगरचा आजकल कराची में क़याम बहुत मुख्तसर होता था, फिर भी इस मुख्तसर से वक्त में समन की कोशिश होती थी कि वो उसे उसकी पसंद की डिशेस बनाकर खिलाए, रात में उसे कॉफ़ी बनाकर दे। वो इर्तिज़ा के पीछे लग लग कर उससे पूछती थी कि वो क्या चीज़ खाना चाहता है। सबा को अब उसके कॉफ़ी बनाने और नाश्ता देने की कोई ज़रूरत नहीं रही थी। उसकी इन ज़रूरतों का ख़याल रखने के लिए समन काफ़ी थी और सबा को इस बात से कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता था। इर्तिज़ा ने कप उठाकर पहला घूंट लिया और फ़ौरन बोला।
कॉफ़ी अच्छी है समन, लेकिन इसमें वो बात नहीं जो सबा के हाथ की बनी कॉफ़ी में होती है। उसके इस साफ गो अंदाज का समन ने ज़रा भी बुरा नहीं माना था। वाकई सबा बहुत अच्छी कॉफ़ी बनाती है। मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ, उसके जैसी मज़ेदार कॉफ़ी नहीं बना पाती। उसने बरमला एतराफ़ किया था। अच्छा खाना बहुत लोग बना लेते हैं, लेकिन अच्छी चाय और कॉफ़ी बनाना हर किसी के बस की बात नहीं। क्यों ममा, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? वो बड़े मूड में उसकी तारीफ़ करते हुए अब बाबा की तरफ सवालिया निगाहों से भी देख रहा था। बाबा ताईदी अंदाज में मुस्कुराते हुए ख़ुद भी कुछ कहने वाले थे। वो खामोशी से बैठी कॉफ़ी पी रही थी। उसे अपनी इस तारीफ़ पर कोई खुशी नहीं हुई थी। बच्चा समझकर की जाने वाली अपनी इन तारीफ़ों पर अब उसे कोई खुशी नहीं होती थी। उसने इर्तिज़ा गज़नफ़र के बारे में सोचना बिल्कुल छोड़ दिया था, लेकिन फिर भी वो उसके कराची में होने की वजह से डिस्टर्ब हो जाया करती थी। उसका दिल चाहता था कि वो एक दो दिन के लिए भी कराची ना आए। उसकी गैर मौजूदगी में उसे बड़ा सुकून पहुंचता था। वो जब यहाँ आता तो उसे देखकर हर लम्हा ऐसा लगता जैसे उसकी कोई बहुत अपनी चीज़ जिसकी वो मालिक थी, जिसे वो किसी को देने का मरकर भी नहीं सोच सकती थी, मुसलसल उससे दूर होती चली जा रही है और वो बेबसी से खड़ी उसे ख़ुद से दूर जाता देख रही है। अपनी इस सोच पर वो ख़ुद को सख्त लानत मलामत करती, ख़ुद से खफा हो जाती थी। उसे उस शख्स की कतअन परवाह नहीं थी, वो समन से शादी करे या किसी और से, उसकी बला से। समन के इम्तहानों के फ़ौरन बाद शादी की तारीख रख दी गई थी। घर में कई दिन पहले से ढोलक बजनी शुरू हो गई थी। उन लोगों की कज़िन्स और समन की सहेलियां सब मिलकर रात गए तक ढोलक बजाती, गीत गाती। समन भी शर्माई शर्माई सी उन लोगों के पास ही बैठी होती। ममा हर बार समन के खुशियों से जगमगाते और मुस्कुराते चेहरे को देखकर माशाअल्लाह कहती, उसकी खुशियों के दायमी होने की दुआ मांगा करती। अम्मा दुआ करें मेरी बेटे की खुशियों को किसी की नज़र ना लगे। उस रोज़ रात को वो अम्मा के कमरे में उनके पास बैठी मायू के फंक्शन के बारे में उनकी मुख्तलिफ़ हिदायत सुन रही थी, जब ममा कमरे में आकर अम्मा के सामने बैठते हुए बोली, मलीहा तुम्हें कहने की ज़रूरत नहीं है बेटा, अपने बच्चों की खुशियों के लिए दुआ करने के अलावा अब मेरे पास ज़िंदगी में और है ही क्या। उन्होंने ममा का हाथ अपने बूढ़े और कमज़ोर हाथों में लेकर बहुत मोहब्बत से कहा। वो कमरे में आई तो समन जागी हुई थी।
तुम सोई नहीं अभी तक? बालों में से बैंड निकालकर ड्रेसिंग टेबल पर उछालते हुए उसने पूछा। चंद दिन रह गए हैं तुम्हारे साथ इस कमरे में गुजारने के लिए। मैं इन दिनों में सोने के बजाय तुमसे बहुत सारी बातें करना चाहती हूँ। समन कुछ उदास सी बोली। वो चोटी खोलकर बालों में उंगलियां चलाती हुई बेड पर आ गई। सबा, तुम्हारे इस कमरे में मैंने अपनी ज़िंदगी का बहुत खूबसूरत दौर गुजारा है। यहाँ बेशुमार मर्तबा तुमने मेरे आंसू साफ करके मुझे जीने का हौसला दिया और यही मैंने अपनी ज़िंदगी का सबसे हसीन ख्वाब देखा। फिर अपने इस हसीन ख्वाब को ताबीर पाते देखा। उसकी आंखों से एकदम आंसू बहने लगे। पागल हो तुम, कौन सा रुखसत होकर किसी दूसरे घर जाना है जो यूं रो रही हो? तुम्हें ये कमरा पसंद है तो ये तुम और इर्तिज़ा भाई ले लो और इर्तिज़ा भाई का कमरा मैं ले लेती हूँ। उसने हाथों से उसके आंसू खुश्क करने चाहे तो वो उसके कंधे पर सर रखकर और शिद्दत से रोने लगी। अहमियत कमरे की नहीं है, अहमियत तुम्हारी है, सबा शफीक की, मेरी बहन की, मेरी सबसे अच्छी दोस्त की। मैं तुम्हें बहुत मिस करूँगी सबा। वो मुसलसल रोए चली जा रही थी। तुम में क्या है सबा, मैं तुमसे कुछ भी छुपा नहीं पाती। मेरा दिल खुद ब खुद तुम्हारी तरफ खिंचता है। वो उससे मोहब्बत का वालिहाना अंदाज में इकरार कर रही थी और सबा के अंदर दूर तक सन्नाटा फैल गया था। मैं इस मोहब्बत के लायक नहीं समन। आसमानी रंग का शरारा पहने, बहुत नफीस सी ज्वेलरी और महारत से किए गए मेकअप के साथ वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। अपने लंबे सिल्की बालों को उसने खुला छोड़ दिया था। बालों के बीच से मांग निकालकर जो नाजुक सा टीका उसके माथे पर सजाया था, उसने उसकी तैयारी को मज़ीद दिलकशी अता की थी। सबा, तुम लड़के वाली हो या लड़की वाली? ज़फ़र शादी से पाँच दिन पहले आ गया था और आते ही उसने शादी के बहुत से काम अपने ज़िम्मे ले लिए थे, लेकिन सबा के साथ छेड़छाड़ भी जारी थी। मैं लड़के वाली भी हूँ और लड़की वाली भी। समन, इस गद्दार का ख्याल रखना, कहीं ऐसा ना हो आखिरी वक्त में ही तुम्हें हरी झंडी दिखाकर दूल्हे की गाड़ी में बैठकर बारात के साथ आए। सारे फंक्शंस बड़ी अच्छी तरह हो गए थे। शादी के दिन भी वो बड़ी मुतहर्रिक सी इधर उधर फिर रही थी। दुल्हन की बहन को ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही थी, वो अलग ही नज़र आ रही है। अस्मा ने उसके गाल पर प्यार करते हुए तारीफ़ की। आज का दिन तो बस सबा का है, उसके आगे हम सब की तैयारियां बिल्कुल फजूल लग रही हैं।
वैसे ये समझ में नहीं आ रहा कि तुम्हें दुल्हन की बहन कहें या नंद। उसके कमेंट्स पर बाकी सब कज़िन्स हंस पड़ी। वो खुद भी मुस्कुराते हुए बाबा की बात सुनने चली गई थी।
उसके पास अपनी कैफियतों का तज्ज़िया करने की फ़ुर्सत नहीं थी।
लेकिन इतना अंदाज़ा तो उसे था कि भरी महफिल में तन्हा होने की ये कैफियत आज सुबह से उसे अपनी लपेट में लिए हुए थी। उसे रोना आ रहा था, उसका दिल चाह रहा था वो कहीं छुप जाए और सबसे छुपकर बहुत सा रोए। निकाह के वक्त समन के एक तरफ अम्मा और एक तरफ मम्मा बैठी हुई थी। वो ख़ुद भी समन के करीब ही खड़ी हुई थी। जिस वक्त समन ने निकाह नामे पर दस्तखत किए, उसने अपने इर्द गिर्द सन्नाटा फैलता महसूस किया। उसे एक मर्तबा फिर ऐसा लगा जैसे वो किसी रेगिस्तान में तन्हा खड़ी है। कहीं कोई आवाज़ नहीं, दूर दूर तक कोई अपना नहीं, वो बिल्कुल तन्हा है। कोई उसके रोने पर मुताज्जुब नहीं था, न उसके बराबर में खड़ी उसकी कज़िन्स ने उसे तसल्ली देने की कोशिश की थी। समन को स्टेज पर लाकर इर्तिज़ा के साथ बिठा दिया गया था। उन दोनों को साथ बैठा देखकर उसे आज भी बिल्कुल वैसी ही तकलीफ़ हुई थी जैसे पहली मर्तबा इस बात का एहसास होने पर हुई थी कि इर्तिज़ा गज़नफ़र जिस लड़की से मोहब्बत करता है वो सबा नहीं बल्कि समन है। वो अपने आप से लड़ रही थी, ख़ुद को सरजनिश करते हुए आंसुओं को बार बार पीछे धकेल रही थी। मुख्तलिफ़ रस्मों और तस्वीरों और मूवी के लिए उसे बार बार आवाज़ें दी जा रही थी। वो स्टेज पर आ गई और इर्तिज़ा के मुस्कुराते हुए चेहरे पर उसकी नज़र पड़ी तो उसे पता चला कि उस शख्स की मोहब्बत उसके दिल से कभी नहीं निकल सकती। वो लाताल्लुकी और बेनियाजी का खौल जो इतने दिनों से उसने ख़ुद पर चढ़ा रखा था, यकलख्त चटक गया था। वो सबके साथ साथ ख़ुद को भी धोखा देती रही थी। तुमने मुझसे मेरी मोहब्बत छीन ली है समन, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। उसे उस लड़की से आज फिर शदीद नफ़रत का एहसास हुआ था। सबा, समन को उसके कमरे में लेकर जाओ। घर वापस आकर कुछ देर रसूमात का सिलसिला चला। उनसे फ़ारिग होकर समन ने उसे कमरे में पहुंचाने के लिए कहा था। वो अपनी चंद कज़िन्स के साथ समन को लेकर उसके कमरे में आ गई। उसे उस फूलों भरी सेज पर बिठाते वक्त उसके दिल को नाकाबिले बयान तकलीफ़ हुई। उसका दिल चाह रहा था इस सजे सजाए कमरे को उजाड़ दे, सुर्ख गुलाबों और मोतियों के फूलों से महकती हुई तमाम लड़ियाँ नोच डाले। उस कमरे में चारों तरफ बिखरे उन फूलों को अपने कदमों तले मसल डाले और उन फूलों के दरमियान बैठी उस हसीन लड़की को कहीं गायब कर दे। आज कितने दिनों बाद बेइख्तियार उसके दिल से यही जुमला फिर निकला था। So listeners, this was the end of the Bin Roye Ansoo episode number four. इंशाअल्लाह कल मिलते हैं एपिसोड नंबर फाइव के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।